नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले भाई कि पंजाब की टीम को लेकर एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। और दोस्तों भाई आईपीएल इक्कीस के लिहाज से ये खबर भाई पंजाब को बहुत ज़्यादा जो है पसंद भी आएगी, क्योंकि भाई उनके एक खिलाड़ी ने जो है काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है बिग बैश लीग में और भाई उन्हें मैन ऑफ the match का अवार्ड भी दिया गया है। और दोस्तों भाई इस खिलाड़ी को जो है पंजाब की टीम करेगी रिटेन, ऐसी भी खबर निकल के सामने आ रही है। दोस्तों भाई क्या कुछ है पूरी खबर हम बात करने वाले इस वीडियो में, तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे वीडियो को, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और भाई सबसे बड़े फैन है आप Kings XI Punjab के के एल राहुल के, सपोर्ट करते भाई इस टीम को और जिताना चाहते हैं आईपीएल दो हज़ार इक्कीस का खिताब, तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, ताकि आपको जो रोजाना और हमेशा अपडेट मिलती रहे Kings XI Punjab की टीम से जुड़ी हुई और भाई आईपीएल दो हज़ार इक्कीस से जुड़ी हुई। तो दोस्तों पहले हम बात करते हैं भाई कि आज बिग बैश लीग में क्या हुआ। दोस्तों भाई बिग बैश लीग में अगर हम बात करें तो आज होबार्ट हरिकेन्स और भाई ब्रिस्बेन हीट के बीच में मैच खेला गया, जहां पे काफ़ी रोमांचक मैच हमें देखने को मिला। एक वक्त पे भाई ऐसा लग रहा था कि जो ब्रिस्बेन हीट है वो भाई मैच को जो है निकाल के लेके चली जाएगी, लेकिन भाई यहाँ पे होबार्ट हरिकेन्स ने जो है मैच को एक रन से जीत लिया। जी हाँ दोस्तों भाई होबार्ट हरिकेन्स ने पहले जो है बल्लेबाजी करते हुए डेढ़ सौ रनों का जो है लक्ष्य दिया और वहीं पे जो ब्रिस्बेन हीट है भाई वहां पे उन्होंने एक सौ उनचास रन बनाए आठ विकेट के नुकसान पे। बात करें भाई आखिरी ओवर का, तो भाई आखिरी ओवर जो है काफ़ी रोमांचक रहा, काफ़ी वहां पे कुछ देखने को मिला हमें, नो बॉल विकेट सब निकल के आए, लेकिन भाई जो नतीजा रहा वो ये रहा कि होबार्ट हरिकेन्स जो है वो एक रन से मैच को जीत गया। तो अब दोस्तों हम बात करते हैं भाई कि एक गेंदबाज है जो कि पंजाब की टीम से भाई खेलते हैं और भाई काफ़ी अंडररेटेड प्लेयर हैं, यानी उनकी इतनी चर्चा नहीं होती, लेकिन भाई उन्होंने अपनी जो कला है, गेंदबाजी है, उसका सीधा प्रदर्शन किया है बिग बैश की लीग में। और दोस्तों भाई आईपीएल बीस में जो इनमें काफ़ी अंडररेटेड रहे थे, विकेट्स इनको ज़्यादा नहीं मिली थी, लेकिन भाई इनकी गेंदबाजी अच्छी रही थी। तो दोस्तों भाई इसी का जो फ़ायदा उठाते हुए गेंदबाज जिनका ना भाई जो नाम है वो बताया जा रहा है मुजीबुर रहमान। मुजीबुर रहमान भाई काफ़ी अच्छी जो है गेंदबाजी की है आज और उन्होंने भाई पाँच विकेट झटके हैं अपनी गेंदबाजी से। बात करें भाई तो उन्होंने चार ओवर किए, चार ओवर में चौदह रन देकर पाँच विकेट लिया और भाई काफ़ी अच्छा जो है उनका परफॉर्मेंस रहा और भाई प्लेयर ऑफ the match भी बने हैं। तो दोस्तों ऐसे में पंजाब की टीम जो है इनके परफॉर्मेंस से काफ़ी खुश हुई रहेगी और भाई इन्हें चाहेगी कि जो है अपनी टीम में रिटेन किया जाए, क्योंकि भाई विदेशी खिलाड़ी के रूप में एक अच्छा प्रदर्शन देते हैं मुजीबुर रहमान। तो दोस्तों ब्रिस्बेन हीट की तरफ से भाई जो मुजीबुर रहमान उन्हें गेंदबाजी की, लेकिन भाई उनकी जो टीम है वो हार गए, लेकिन उनके इतने अच्छे प्रदर्शन के बदौलत उन्हें जो है भाई प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड दिया गया, क्योंकि भाई जो मैच रहा काफ़ी लो स्कोरिंग मैच रहा, तो ऐसे में बैटिंग जो है अवार्ड देने का मतलब नहीं था। तो भाई मुजीबुर रहमान को मिला है इसमें प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड। और भाई बिग बैश लीग में भी जो मुजीबुर रहमान है काफ़ी अंडररेटेड प्लेयर रहे थे, किसी को भाई भरोसा नहीं था, किसी को विश्वास भी नहीं होता था कि मुजीबुर रहमान जो ऐसा प्रदर्शन करके आएंगे अपनी टीम के लिए, और भाई इन्होंने जो है प्रदर्शन करके दिखाया और बता दिया कि अंडररेटेड प्लेयर भाई कितना जो है अच्छा खिलाड़ी हो सकता है।
दोस्तों भाई पंजाब की निगाहें रहेंगी इन पे कि भाई इनको जो है रिटेन किया जाए, लेकिन दोस्तों भाई एक मुकाबले से जो है आप प्लेयर को जज नहीं कर सकते हैं, उसके भाई कला और अनुभव का पता लगा सकते हैं। लेकिन भाई मुजीबुर रहमान को जो है ऐसे ही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देना पड़ेगा बिग बैश लीग में, और भाई जो भी टी ट्वेंटीज़ वो खेलेंगे वहाँ पर उनको भाई लगातार अच्छे प्रदर्शन देने पड़ेंगे, ताकि भाई पंजाब की टीम जो है इनके बारे में दोबारा सोचे कि भाई इन्हें जो है टीम में रिटेन किया जाए, ताकि भाई ये अच्छी जो है गेंदबाजी करके दिखा सके आईपीएल में। और जो पंजाब है भाई वो जो आईपीएल का खिताब है वो जीतने के लिए सबसे अच्छी जो है दावेदारी पेश कर पाए। और बात करें भाई पंजाब की टीम की, तो उनकी सबसे भाई जो कमज़ोर कड़ी रही है वो रही है उनकी गेंदबाजी। तो ऐसे में मुजीबुर रहमान भाई एक अच्छे गेंदबाज बन जाएंगे, भाई पंजाब की टीम को अच्छा खासा बेनिफिट होगा मुजीबुर रहमान के ऐसे परफॉर्मेंस से। और भाई हम दुआ करते अगर ये पंजाब की टीम इन्हें रिटेन करती है तो भाई ये ज़रूर जो है अपना प्रदर्शन आईपीएल में दिखाए पंजाब की टीम की तरफ से, और भाई पंजाब जो हर मैच को जीतते हुए आगे बढ़े। दोस्तों भाई आपका क्या कहना है इनके बारे में, मुजीबुर रहमान के बारे में? क्या भाई पंजाब की टीम को इन्हें रिटेन करना चाहिए या फिर भाई उन्हें और वेट करना चाहिए कि मुजीबुर रहमान का जो परफॉर्मेंस है कैसा रहता है? दोस्तों भाई आपके कमेंट का हमें रहेगा बेसब्री से इंतजार। दोस्तों भाई इस वीडियो में बस इतना ही, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो भाई लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और भाई सबसे बड़े फैन है आप Kings XI Punjab के, केएल राहुल के सपोर्ट करते हैं भाई इस टीम को जिताना चाहते हैं आईपीएल दो हज़ार इक्कीस का खिताब, तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को ताकि आपको जो रोजाना और हमेशा अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए और अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।